निकाय चुनाव के बाद भारतीय जनता पार्टी लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुटी है। दावा किया जा रहा है कि इस बार उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी सभी 80 सीटों पर जीत का परचम लहराएगी। आपको बता दें, भाजपा ब्रज क्षेत्र अध्यक्ष दुर्गविजय सिंह शाक्य ने Sea News संवाददाता से बातचीत की।
निकाय चुनावों में जीत के बाद भारतीय जनता पार्टी अब लोकसभा चुनावों की तैयारी में जुट गई है। उत्तर प्रदेश में 80 की 80 सीटें जीतने का दावा भारतीय जनता पार्टी कर रही है। ब्रज क्षेत्र में तमाम सारी ऐसी सीटें हैं जिस पर भारतीय जनता पार्टी ने पिछले लोकसभा चुनावों में जीत हासिल की थी। हमारे बीच में ब्रज क्षेत्र अध्यक्ष दुर्विजय सिंह शाक्य जी मौजूद हैं। क्या तैयारी अब लोकसभा चुनावों की?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं बल्कि देश भर में वर्ष भर एक्टिव रहने वाला संगठन है और हम लोग चुनाव के हिसाब से तैयारी नहीं करते हैं। सरकार भी हमेशा लोगों के सुख दुख की सहभागी है और हमारा संगठन भी लगातार लोगों के बीच में है। जहाँ तक लोकसभा की तैयारी की बात है, मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी अभी तैयारी की दृष्टि से सबसे आगे है। हमने कहा था कि हमने अभी जब नगर निगम के चुनाव थे, उससे पहले ही हमने बूथ स्तर तक अपने संगठन को विस्तार करने का काम किया था। बूथ स्तर पर हमारा संगठन, बूथ कमेटियाँ और ये सब बनकर हमारी तैयार हैं। साथ ही साथ अब नए सिरे से संगठन में जो थोड़ा बहुत कील काटा है, परिवर्तन है, उसको दुरुस्त कर हम सब लोग जनता के बीच में हैं।
अस्सी की अस्सी सीट जीतने का दावा किया जा रहा है, ऐसा कौन सा फार्मूला है भारतीय जनता पार्टी के पास कि अस्सी की अस्सी सीटें भाजपा उत्तर प्रदेश में जीतेगी?
देखिए, एक ही फार्मूला है, लोकतंत्र में जनता का जो ज़्यादा समर्थन प्राप्त करता है। तो आज भारतीय जनता पार्टी के जो करिश्माई नेतृत्व है, देश के प्रधानमंत्री आदरणीय Narendra Modi जी, उनके प्रति देश के लोगों के प्रति एक विश्वास है, लोगों का विश्वास है, भरोसा है कि माननीय प्रधानमंत्री जी आज गरीब गुनिया और हर वर्ग के आदमी के सुख दुख के साथी हैं। और सरकार, ये पहली सरकार है आज़ादी के बाद जो आम आदमी का, जो गरीब आदमी को सही मायने में उसके जीवन स्तर को ऊपर उठाने का काम कर रही है और उसको उसके जो कष्ट हैं उनको दूर हरने का, करने का काम कर रही है। तो एक तो जो सरकार की नीतियाँ हैं वो, दूसरा हमारे संगठन का जो तंत्र है वो, इस सब के आधार पर हम निश्चित कह सकते हैं कि हम लोग 80 की 80 सीटें उत्तर प्रदेश में जीतेंगे।
गठबंधन तमाम दलों का हो चुका है, टीम इंडिया बनाई गई है, टीम इंडिया से एनडीए कैसे मुकाबला करेगी यूपी में?
देखिए, यूपी में मैंने फिर कहा, देश में मोदी जी, उत्तर प्रदेश में योगी जी, और कामों से अब वो गठबंधन और इस सब की पॉलिटिक्स है नहीं। पॉलिटिक्स तो अल्टीमेट आम आदमी को समझ में आ रहा है कि कौन उसके सुख दुख का साथी है, किसका एजेंडा बड़ा है। उनका एजेंडा केवल सरकार बनाने का है, उनका लोगों के सुख दुख से कोई सरोकार नहीं है, उत्तर प्रदेश के विकास से कोई सरोकार नहीं है। हमारी सरकारें देश उत्तर प्रदेश के विकास के लिए काम कर रही हैं, लोगों के विकास के लिए काम कर रही हैं और हमारा जो संगठन है वो सभी वर्गों को साथ लेकर काम कर रहा है। लोगों का भरोसा है। आज देखिए उत्तर प्रदेश से योगी जी के नेतृत्व में पूरा गुंडागर्दी का जो राज था, जो पहचान थी, उत्तर प्रदेश समाप्त हो गया। आम आदमी चैन की सांस ले रहा है, दंगा मुक्त हो गया उत्तर प्रदेश। यहाँ तमाम ऐसे चीज़ें हैं जो आज बदलाव हुई है। आदमी, आम आदमी राहत की सांस ले रहा है। इसलिए इस भरोसे पर मैं निश्चित कह सकता हूँ कि जनता का भाजपा के प्रति भरोसा है, विश्वास है, हमारे नेतृत्व के प्रति विश्वास है, इसलिए हम अस्सी की अस्सी सीटें जीतेंगे।
भारतीय जनता पार्टी के प्रति जनता का विश्वास है, यही वजह है दावा किया जा रहा है कि 80 की 80 सीटें उत्तर प्रदेश में जीतेंगे। क्या कुछ होगा इसका पता 2024 में चलेगा। अपने साथी दुबे के साथ राकेश कनौजिया, Sea News Agra.